मैं अ, खुश खुशी से ही मेरे क्षेत्र के लिए पिछले कई वर्षों से काम कर रही हूँ और अ, मेरे लिए तो बड़ा दिन है ही, पर मेरे क्षेत्र के लिए, मेरे क्षेत्र के लोगों के लिए बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि जिस तरीके से उनकी आशा थी, उनका सपना था कि अब तक अ, कमल कभी भी अमरावती में बैलेट पे और मशीन पे नहीं आया, और ये पहली बार है अमरावती करों को एक मौका है इस देश के हित में मतदान करने के लिए, राष्ट्र के विकास के लिए, जिस राष्ट्र के विकास के लिए ऐसे देश के प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi ji फिर वहाँ पर विराजमान होंगे, उनके लिए, उनको साथ देने के लिए इस बार पहली बार सीधा मतदान वो कमल को करेंगे। तो मुझे लगता है मेरी तो जितना मुझे खुशी है, मुझसे भी कई ज़्यादा मेरी अमरावती करों के चेहरों पे खुशी है।
हनुमान जी का आशीर्वाद है साथ में।
हाँ, हनुमान जी का आशीर्वाद हमेशा अपने भक्तों पे रहता है और वही विश्वास से हम मैदान में उतरते हैं और अच्छे कर्मों के साथ हर भगवान का आशीर्वाद उनके भक्तों पे हमेशा रहता है। और मुझे लगता है फ़ायदा नुकसान देखकर अगर अपनी विचारधाराओं पे अगर कोई काम करता है तो वो स्वार्थी है, पर जब धर्म के नाम पे बात आती है तो मुझे लगता है एज ए महिला हमारी आई जीजाओं ने अपनी आवाज़ बुलंद की तो छत्रपति शिवाजी महाराज निर्माण हुए। आई रमाई ने जब साथ देने की सोची तब इस देश में संविधान मिला। झांसी की रानी जब तलवार लेके मैदान में उतरी तो झांसी, झांसी के वासियों को मिली। तो मुझे लगता है महिलाएं जब भी जो चीज़ करती हैं बहुत दिल से और बहुत अच्छी भाव से करती हैं। तो भावना मेरे, मेरे धर्म प्रति मेरी बहुत ईमानदारी और डेडिकेशन है। उसके पीछे कितना फ़ायदा होगा, कितना नुकसान होगा, वो सोचकर मैं मैदान में कभी और मेरी आवाज़ में कभी बदलाव नहीं होगा।